नमस्कार प्रकर गूंज ड्यूस डेस्ट पर आप सभी का हार दिख स्वागत है मैं शाहन परवीन जानते हैं क्या है खबर मक्सम की एक कीतो भरी शाम रिपोर्ट वीना मेधनी जी मन्जिल ग्रुप साहितिक मंच भारत वर्ष के नौ दिवसिये कारी करम के बाद 23 जोलाई 2023 को मा आधारित रचनाओं का कायन हुआ जो फिल्मों से लिया गया था इसके पहले 22 जोलाई को मुकेश जी की जैनती पर मक्सम ने एक गीतो भरी श्रधांचली अरपित की थी मा आधारित रचनाओं का पाठ जो मक्सम के माननिया सभा पती जी द्वारा विगत तीन वर्षों से किया जा रहा है जिसका संकलन भी मग्वा द्वारा किया गया यह देखा गया कि आज की परिस्तित्यों में घर परिवार में मा उपेक्षित हो जाती है जिसके कारण वरदा आश्रम खुल पड़े यह बीड़ा उठाया सभवपती जीने की मा के महतो को जन जन तक पहुँचाया जाएगा इसी सिलसले में गत्र वीवार गूगल मीट पर शाम छे बजे से नौ बजे के बीच फिल्मों से मा आधारित गानों को लिया गया फिल्म के गाने ज्यान वरदक होते हैं एक एक ज्यानी लोग लिखते हैं इसे बोलकर इसके शब्द जो है वे बहुत कुछ कह जाते हैं एक एक शब्द भाव प्रकट करता है ज्यान दे मार्ग दर्शन करता है कारिय करम को तीन भागों में बाटा गया था जिसमें 6 बजे से 7 बजे तक जिसमें फिल्मों के 1944-1964 वर्ष के मां आधारित गीतों को गाया जाना था। मंच संचालन संस्था के पदादिकारी शिरीमती मीना मेदनी जी द्वारा किया गया कारेकरम की शुरुवात राष्ट को नमन करते हुए राष्ट गीत प्रस्तूत की आदर्नीय शिरीमती रमा बहेड जी ने ततपश्चा सरस्वती वंधना प्रस्तूत किया गया शिरीमती शोभा सतीश पाथक जी ने मा सरच्वती जी की किरपा प्राप्त होते ही कारेकरम शुरुआ समयना गवाते हुए प्रस्तुतियों को अधिक तम मौका मिल गया पहले भाग में प्रस्तुत किया शोभा सतीश पाथक जी निर्मला कंड जी रमेश कुमार दिवेदी जी गीता उपाध्याय मंजरी जी अनीता सोनी जी यह भाग पूरा होते ही दूसरे भाग की तरफ आगे बढ़ा गया जिसमें भाग लिया डॉक्टर वसल्ला जी सीमा शर्मा मंजरी जी कमल प्रोहित अपरिचित जी आशा जाकर जी रितु प्रग्या जी कुवर उदै जी राम कुमारी जी सरला विजय सिंग सरल जी विनकुमार पाथक जी रेनू ब इस भाग ने अपना पूरा समय लिया ठीक आठ बजे तीसरे भाग में परवेश किया गया भाग में निम्लिकित प्रति भाग्यों की प्रस्तुत्या होई शोभा सतीश पाथक जी वीना मेदनी जी संतोष भाव वाला जी शिवालिका सिंग कुछवाः जी वीना कुमार पाथक जी स्वन्ड लता सोन जी कमल पुरोहित और परीची जी शोभा देश पांडे जी इस तरह से और भी उपस्तित रचनाकारों ने फिल्मों से जुड़ी कुछ मुखरों को सुनाया और विशेश रूप से उपस्तित अनेक रचनाकार रहे जो श्रोता बनकर गीत से सजी सभा की शोभा बढ़ाते रहे अंत में बहुतों ने समय के अनुसार गानों के मुखरों को सुनाया प्रस्तुत गीतों के जरीए एक संदेश दिया गया की मां से बड़ा कोई नहीं होता इसी तरह सभी ने भरपूर जोश के साथ अपनी प्रस्तुतिया दी मा के महत पर जो गाने दर्शाए जा रहे थे वैस सामने आए और सभी पर अमिट छाप छोड़ दे अंत में अध्यक्षे उद्बोधन में सुधीर जी ने कहा कि गानिक का पहले रियसल कर लेना चाहिए फिर सामने आना चाहिए अपनी खरी-खरी बात रखी तत्पश्चात मीरा मेदली जी ने सब का धन्यवाद ग्यापित करते हुए कहा कि हम सभी गाय क्या गाय का नहीं है फिर भी हमारा प्रियास सफल रहा यह हमारा पहला कदम है अभी अमें बहुत दूर जाना है इसके लिए मेनत चाहिव है कितनी भी कंडी पड़े किसी भी छेतर में हो उसका रियसल करना जरूरी होता है अर्था ट्रैक्टिस प्रियास होना चाहिए अंत में सरला विजय सरल जी ने राष्टिगान प्रस्तूतिया कारी करम संपन हुआ और सफल रहा आज के वाल इतना ही और अधिक ताजातरीन ख़बरों के लिए जुड़े रहे प्रकर गूंज नियूस जैस के साथ